जीवन में आप लोगों को ऐसे अनुफों से गुजरना पड़ा है इतनी छोटी अभी में वो भी दूर अकेले मैं कलपड़ा कर सकता हूं कि किस परकार की मानसिक परिस्थी से आपको गुजरना पड़ा होगा कठेनाईयों के बीच भी हम ठीक से अभी वेक्विशन कर पा रह पीने कोई दिकत नहीं हुए आप बहुत अच्छे से हमारे बाकी सारे श्रेंट जो फटेवेते वो कल भी लैंड कर गया है, कुछ आज लैंड कर गया है थैंक्यो समोधी सार, हम लोगोंने बहुत बहुत आराम से हमाह से निकल गया है बॉडर क्रॉस करने के बाद इंडियन एंबेसी में हमें बहुत ही इसको रक्षित तरीके से हमारे कंट्री में पहुचाया तो मैं हमारे प्रदान मंत्री नरिंद्र मुझी जी आनि कि आपका बहुत ही धन्यवाद कहना चाहूंगी कि आपने मुझे मेरे घर तक शुरक्षित पहुचाया और मुझे विश्वाश है कि और भी जो बच्चे परते हैं आप उन्हें भी जल पर जलून के घर पहुचा देंगे सब्सक्राइब जब अटेक हुआ तो हमें लगा था कि हम यहां से अपने देश वापस नहीं जा पाएंगे और सर दो रात हम ऐसे गुजारें यह से लगा है कि हम मौत को कितने करीब से देख चुके हैं बट सर मुझे गर्व है कि मैं भारत देश का वासी हूं और गर्व है मुझे यहां के सरकार पर सराप और सर सबसे आदा कर मुझे महसूस होता है अपने तिरंगे पर जब हम इवाक्वेशन से आरे तो हमें ऐसी नोटिस मिली थी कि आप अपने बस के आगे और खिड़कियो हुगा उस डिरेशन में हमारे पास कोई होप नहीं था और सिंगर होप ओनली इस इस कि हमारा गॉर्मेंट एंड पर्स्ट ऑफ और सबस्टेशली यू सर सर भगवान के बाद अगर अगर में नाम लिया जा रहा था तो सर वह आप थे मोधी जी हमें बचा देंगा जो भी कर सकते हैं? मोधी जी कर सकते हैं? अब इस से भड़ा हम कुछ कहीं सकते हैं no that time? They are all wasting from God and they are always, I have no words sir. घर में सौ बार नाम सिर्फ आपका दियाता था कि मोदी जी कुछ कर लेंगे वही कुछ कर सकते हैं अब कोई कुछ नहीं कर सकता हम जब बस पर जाते थे तो करीब 25 चेक पोस्ट हमें मिली जहां पर हमारी चेकिंग हुई आर्मी अंदर आई बट उन्होंने छोड़ दिया मैं मतलब हमारे फ्लैक को देके छोड़ दिया इवन जो अधर कंट्रीज के बच्चे थे नाइजेरिया और एकन वो सब हमारे जंड उन्होंने बोला था कि दुम्हारे पिताजी ने तो ये वार नहीं देखा जो तुम फेस करके आ रही हो लेकिन उन्होंने ये कहा कि मोधी मोधी सरकार जी पे पूरा भरोसा है कि अगर कोई नहीं तो वो तो आप जरूर ही निकाल रहेंगे जब अटैक हुआ था 24 को तो 25 को हम सारे राशन वाशन की लाइन में लगे हमें लगा कि एक हफ्ते लग जाएंगे हमें एक एवाइक वाइशन के लिए लेकिन हमें 26 को ये मैसे जा गया कि आज आपका एवाइक्टूइशन हैं बादर पोचे फिर वहां से हम रुमैनियन बार्डर को प्रॉस किया और फिर हम लोग स्टारी के लिए ऐसके लिए से जो और एक अटे बाद मेरे पीटा जी का जिहान तो अक्राइशन हो क्या थे सची तो इंसक वर्व ने की देखा या अब कुछ आओगी कि निकर पाउंगी तो टो इंकर पार थो जाते थे उनको पता चला कि सरकार ने इसना इंचिजाम किया है आजाओंगी जैसे उन्होंने मुझे देखा आपको इसनी दूआ दी है इसकी दूआ दी है कि आप हमेशा खुश रहा हमेशा जी है उसके बाद हम लोग को जरा सी भी दिकत कहीं भी महसूर नहीं हुई हमारे इंडिया इतना अच्छा है कि हमारे फ्लैक के दरी दूसरे नेशन के लोग निकल रहे हैं तो थाइक यू सो मच थाइक यू सो मच अना देश मजबूत हो इन सारी समझज़ों के समयदान उसी में है उसी प्रकार से मैं तो भी मानता हूं कि अगाने देश में पहले से मेडिकल एज्यूकेशन की नीतिया सही होती है आप लोगों को बार नहीं जाना पड़ता है को नहीं जाना पड़ता कौन माबाब चाहते हैं कि छोटी उमर में अक्यली बेईते कोई माबाब नहीं चाहते हैं लेकिन हम लगे हैं देखे पहले प्रवेट मेडिकल कॉलेज थी अब रिफ साथ सो तक पहुंच गए है है और जिली में मेडिकल कॉलेज कर रहे हैं पार हमारे देश में कोई प्रवेट मेडिकल कॉलेज हो रही है और मेरी कोशी से घर जिली में मेडिकल कॉलेज हो जिस प्रकार की कोशिस हम कर रहे हैं तो शायद दस साल के भीतर भीतर पिछले सब्तर साल में जितने डॉक्टर बने हैं उतने नहें दस साल में बन जाएंगे इतना बड़ा काम हो जाएगा तो बच्चों को बाहर भी नहीं जाना पड़ेगा मजगूरिया खतम हो जाएगी परिवार को भी टेंशन नहीं होगा तो मेरी कोशिस है लेकिन इसके लिए तो कुछ लगुच करते रहना चाहिए समाज का कर्ज कभी भूलना नहीं चाहिए तो इस संकत के समय कि अगर कोई बच्चा घुसा भी करता है तो मैं मानता हूं यह स्वाभाविक है इतनी मुसिवत से आया है और इतनी ठंड में इतना चलना तो यह बहुत स्वाभाविक है अगर किसी बच्चे को उसके माबाप को भी अगर गुसा है इवन मेरे नहीं है तो भी मेरा मत है कि उसका एक गुसा जायज है जायज है खर जब समझेगा मन सांथ होगा तो फिर प्यार भी करेगा चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपके परिवार को भी मेरी बहुत शुक्काम नहीं लिए